गैंक्स्टर से नीता बने मुखतार अंसारी के पार्थिव शरीर को यूपी के गासे पुर लाए गया है जहाँ एक तरफ परिजन मुखतार को सुपोर देखाक करने की तैयारी कर रहे हैं वहीं दूसरी तरफ सुरक्षा बल पुरी मुश्टैदी के साथ मौके पर तैनाथ है जिससे स्थिती को कावु में रखा जा सके येंक्स्टर के आवास के आसपास सुरक्षा व्यवस्था बढ़ा दी गई है चारो तरफ सुरक्षा बल नजर आ रहा है बताया जा रहा है कि मुख्तार अंसारी को दस बजे के करीब तफन किया जाएगा जिसको लेकर मौके पर क्या तैयारिया की गई है कितनी फोर्स को तैनाथ किया गया है यह सब चानकारी एसपी गाजेपूर ओमवीज सिंग और डियम गाजेपूर आरेका अखोरी नी दी है पूरे सुरक्षा के चार चोबन वो है परिवार के लगातार संपर्क में है और जो रिती रिवाज है उसके हिसाब से सुपरदेखा किया जाएगा रात शवाके उनके आवास पर रखा हुआ है परियाप संख्या में फोर्स है फोर्स की कोई काउंटिंग नहीं की जाती है ना बताई जाती है लेकिन परियाप संख्या में अर्दसैनिक बल, पुलिस बल सभी उपलब्ध हैं और रात भी लोगों से अनुरोद कर लिया गया था कोने हमारी टीम है हर जगे कर रही है कि अनावश्यक रूप से भीड़ना लगाई जाए जिन लोगों को आना है परिवार की तरफ से कहा गया है उनके आवास पे वो थोड़ी देर के लिए सब रखेंगा और लोग जाके महाँ पे अपना जो समवेदना व्यक्त करने आते हैं तो उनके आवास पे जाके व्यक्त कर सकते हैं जो परिवार ने बताया है दस बजे सभी तैयारियां पूर्ण है आप देख सकते हैं कि जो रूट है वो उनके आवाज से लेकर कप्रिस्तान का लगभग 900 मीटर का ये 600-700 मीटर का रूट है और उसकी पूरी मॉनिटरिंग करके हम लोगों ने रूट पे जनाजे के रूट पर फोर्स लगा दी है जो भी है जिनकी लिस्ट हमारे पास है जो रहेंगे और उनके जान पैचान के लोग जो भी है जो मिट्टी डालने की रसम करना चाहते है वो भी आएंगे गौर्दुलेव है कि गैंग्स्टर से नेता बने मुखतार अंसारी का थाईस मार्च को दिल का दोरा पढ़ने से निधन हो गया मुखतार अंसारी में उत्तरप्रदेश के बांदा मेडिकल कॉलेज अस्पिताल भी आखिरी सास्ते थी